नमस्कार दोस्तो दोस्तो भारत में लगभग तीन करों लोग इस खतरनाक बीमारी से ग्रसित है और इसमें पूरुशों के मुकाबले महिलाओं में ज्यादा होता है दोस्तो आज हम बात कर रहे हैं नीपेन की घुटनों के दर्द की यानि आस्टियो अर्थराइटिस की आख चरीर में जहां दो हड्डियां आपस में जोडती हैं उसे जॉइंट यानि जोड कहते हैं हड्डियों के अंतिम हिस्से को सुरक्षित रखनी के लिए एक प्रोजेक्टिव टिशू होता है जिसे कार्टिलेज कहते हैं जब किसी कारण से कार्टिलेज टूट जाता है या उ इसके कारण हड्डियां आपस में रगड़ खाती है, नतीजन क्या होता है, दर्द होता है, अकड़न होती है, और अन्य समस्याएं पैदा होती है, इस इस्तिती को आस्टियो अर्थराइटिस कहते है, वैसे तो यह समस्या किसी को भी हो सकती है, लेकिन आम तोर पर यह उम्र दराज यानि जिनकी एज ज्यादा हो जाती है, आज कल 45 से उपर 50 के उपर के लोगों को ज्यादा होती है, तो आज हम इसी बारे में आपको बताएंगे, तो सबसे पहले इसके कारण क्या है, दस में कारण बताएंगे, जिनके कारण यह होता है यह प्राबलम चाली होती है, सबसे पहले एजिंग यानि उम्र बढ़ना उम्र बढ़ने के साथ घुटनों में दर्द हो जाता है जब उम्र बढ़ती है तो उम्र बढ़ने के कारण कारण से क्या होता है कि यह जो घुटने हैं घुटने में जो लेयर होती है वह धीरे-धीरे क्या हो जाता है गेस जाता है कार्टिलेज होता है जो लियर होता है यह क्या होता है गेस जाता है और इसमें तो कोई नब्ज होती नहीं है नब्ज होती है हड्डियों में और जब यह हड्डियों के जब एक दूसरे से टकराते हैं घिसते हैं जिसके कारण क्या होता है तैद उत्पन होता है तो सबसे पहल हैं कि हम खड़ा रहना जादा पर तो 24 घंटे में यदि हम आठ घंटी भी अगर कड़े रहते हैं 10 घंटी विश्व कड़े रहते हैं तो है हमारे लिए नुकसान देयक होता है उठने बैठने का ज्यादा काम करते हैं तो उनको घुटने की प्रॉब्लम ज्यादा होने लगती है तीसरा काराण है अंडर यूज मतलब एक तो होगा ओवर यूज दूसरा होगा अंडर यूज यानि की घुटने का यूज ही न करना कई लोग ऐसे होते हैं जो बैठे ही रहते हैं लेटे ही रहते हैं कुछ काम ही नहीं है उनकों हमारे पुरे शरीर के लिए कोई एकसरसाइज नहीं है कोई योगा नहीं है कोई चलना फिरना कोई भी सारीरिक गती विदी ही नहीं है तो उसके कारण भी क्या होता है कि प्रॉब लगने के कारण क्या होता है कि वो जो कार्टिलेज है वह तूट जाती है घिस जाती है उसमें दरार आ जाती है जिसके कारण हड्डियां क्या होती है फिर हड्डियां हड्डियां से टकराने लगती है और जब हड्डी हड्डी से टकराएंगे तो नतीजन क्या होगा दर्द ह तो दुरगटना कोई इंजरी कोई चोट भी इसका कारण हो सकती है इसके बाद में आता है मुटापा गुटनों में दर्द का एक सबसे बड़ा कारण है आज कल है मुटापा मुटापा के कारण क्या होता है कि हमारे शरीर का जो भी वजन है वह वजन क्या होता है कि हमारे चोट आने लग जाती है, चोट के कारण cartilage क्या होता है, तूट जाता है, दरार पर जाती है, तो फिर हमें दर्द होने लगता है, तो मुटापा भी एक बहुत बड़ा कारण है, आस्टियो अर्थराइटिस का, घुटनों के दर्द का, इसके बाद करते हैं, flat feet, जनरली हमारे तल्वे कैसे होते हैं इस तरह से होते हैं जिन में थोड़ा सा उठा हुआ रहता और कई लोगों के तल्वे बिल्कुल सपाठ हो जाते हैं तो जिनके न चाली, कि बढ़ी सब्सक्रेवल, मिरी कि परहते हैं, तो चुलिए होस, पनाइज भाल पीश fantast Lake वह weak होती है, पेरों हमारी एक muscles होती है, quatsyps, muscles, जो यदि कमजूर है, तो उसके कारण भी हमारे घुटनों में दर्द होनी लगता, यह muscle से आसे होती है कि जो हमारे पेर को सीधा रखती है, अगर इसी में problem हो जाती है, यह weak हो जाती है, तो हमें गुटनों में दर्द चालू हो जाता है Malalignment Malalignment का मतलब होता है जब दो चीज एक दूसरे से जो हड़ियां जुड़ती है तो ये कभी उपर रह जाता है किसी साइड में जुग जाता है किसी साइड से उपर हो जाता है तो उसके कारण क्या होता है कि alignment सही से बैठ नी पाता अब कहीं एक दूसरे से चिपक गया चिपक गया है तो जब हम चलेंगे तो क्या होगा की होगा है गिसीगा अब उठ गया है तो उस साइड तो कुछ नहीं हो सकता है अगर उनके मदर फादर को है यदि घर परिवार में किसी को है तो भी यह बीमारी बच्चों में आ जाती है और यह जल्दी एज में आ जाती है इसके बाद में एक चीज और है यह बीमारी जो है लेडीजियों को जादा खतानाक होती है आप देखेंगे कि 70 और 30 का रहसो चलता है अगर 100 में से 70 लेडिज मिलेगी आपको और 30 लोग जेंट्स मिलेंगे तो आजकल ये बिमारी बहुत तेजी से फैल रही है इसका बचाव जरूरी है करीब करीब अगर हम देखें तो हमारे इंडिया में करीब करीब तीन करोड लोग इस बिमारी से ग्रसित है तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, कामेंट्स करिए यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंथ सब्सक्राइब करिए और देखते रहे हमारे यूटूब चैनल थैंक्यू, धन्वाद